नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आपका बहुत बहुत स्वागत है सभी Serving और Retired फौजी भाइयों के एकमात्र भरोसेमंद YouTube channel Sainik News channel में। सभी Serving और Retired जवानों के लिए CSD smart card को लेकर महत्वपूर्ण दिशा निर्देश जारी, जरूर कर लें ये काम सभी जवान और पूर्व सैनिक। तो चलिए इस वीडियो के माध्यम से जानते हैं पूरी बड़ी खबर को विस्तार से। इससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार विजिट करें तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर दबा दें ताकि फौजी जवानों से रिलेटेड हर छोटी से बड़ी इन्फॉर्मेशन आपको हमेशा मिलती रहेगी। तो जैसा कि आप अपनी स्क्रीन पे देख सकते हैं, क्वार्टर मास्टर जनरल ब्रांच की ओर से ये लेटेस्ट लेटर जारी किया गया है 8 मार्च 2021 को और संबंधित कमांड हेडक्वार्टर को इसकी कॉपी फॉरवर्ड की गई है। और सब्जेक्ट में आप देख सकते हैं procedure for annual renewal of canteen smart card for ex serviceman, civilians, defence employees, serving and retired. दोस्तों, हमारे सभी ex serviceman, civilian, defence employees, serving और रिटायर सभी के लिए हर साल CSD smart card को रिन्यूअल कराना ज़रूरी होता है। CSD canteen smart card का जो रिन्यूअल है वो नज़दीकी URC में होगा ताकि ये सुनिश्चित किया जा सके कि जो भी कार्ड धारक हैं वो अभी जीवित हैं, ताकि आपकी CSD canteen की जो भी आपको फैसिलिटी मिलती है, सामान वगैरह मिलता है, वो बंद ना हो और आगे आपको कोई दिक्कत नहीं हो। जब आप अपने URC में अपना कार्ड रिन्यूअल कराने के लिए जाएंगे तब आप वहाँ स्वयं को उपस्थित रहना पड़ेगा। आप अपना कार्ड किसी दूसरे के साथ में भेजकर रिन्यूअल नहीं करवा सकते हैं, आपको वहाँ पे खुद जाना पड़ेगा URC में। आपके पास जो भी नियरेस्ट URC है वहाँ पे जाके आप अपना जो स्मार्ट कार्ड है उसको रिन्यूअल करा सकते हैं। जानते हैं इसके लिए अलग अलग क्या प्रोसीजर है। ex serviceman के लिए है सभी को अब URC canteen में आना अनिवार्य होगा, यानी आप वहाँ खुद जाना पड़ेगा आपको अपना कार्ड रिन्यू कराने के लिए। आपको जो डॉक्यूमेंट लेके जाना है साथ में वो latest PPO copy, discharge certificate, discharge book, वहाँ पे URC में URC स्टाफ आपके डॉक्यूमेंट को चेक करेगा, फिर आपके कार्ड को रिन्यूअल करेगा। वही सिविल डिफेंस एम्प्लॉयज़ Serving के लिए भी यही प्रोसीजर है, आपको वहाँ पे खुद जाना पड़ेगा रिन्यूअल के लिए। वहीं आपको साथ में जो लेटेस्ट पे स्लिप है या सैलरी स्लिप है वो आपको सबमिट करनी होगी। और यदि आप डेपुटेशन पर हैं तो आपको डायरेक्टेड लेवल के अधिकारी से Serving जो सर्टिफिकेट है वो प्राप्त करना होगा। वही सिविल डिफेंस एम्प्लॉयज़ रिटायर की बात करें तो यहाँ पे भी इंडिविजुअल को वहाँ पे खुद उपस्थित होना होगा कार्ड रिन्यूअल के लिए। साथ में आपको जो आपका पीपीओ है उसकी कॉपी आपको URC में देनी होगी और URC स्टाफ आपके जो डॉक्यूमेंट है उसको चेक करेगा, उसके बाद में आपके कार्ड को रिन्यू करेगा। तो दोस्तों URC सभी डॉक्यूमेंट को वेरीफाई करेगा, उसके बाद में आपके कार्ड को रिन्यू किया जाएगा। URC canteen के तीन सेपरेट रजिस्टर मेंटेन किए जाएंगे जिसमें आपका नाम वगैरह सारी डिटेल को भरा जाएगा। तो ये थी CSD canteen smart card renewal को लेकर एक लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन। वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। इसी के साथ जय हिंद, जय भारत।